पूराने में की जो हमारी मशीन आती थी उसको यूज करते थे तो आज जमाना बजल चुका है तो उसके साथ में गन्य का जूस्ट टिकालनेगी काफी हाई टेक्नोलोजी वाली मशीन आने लगए यह मार्केट में तो इसी मेशिन की जानकारे लेने के लिए हम पहुंचे है कोट को पूरा जो कि बटिंडा के पास पंजाब में पढ़ता है तो आज के इस वीडियो में हम इन मशिनों के बारे में जानेंगे इनकी क्या क्या स्पेसिफिकेशन रहती है अगर आप इन्हें यूज करते हैं तो क्या मेनिफिट देखने को मिलते हैं तो चले शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को सर पहले तो बहुत बहुत विल्कम है आपका हमारे चैनल पर और सर आज के वीडियो में आप क्या चीजें हमारे किसान बैयों को दिखा रहे हैं वह आप थोड़ा सा बताईए नमस्क्क से किसानों के लिए अलगलग किसम की मशीन दी और फूड आइटम्स उनके लिए पेश कर रहे हैं जैसे कि आपको पता है आजकल अभी यह जो गर्मियों का सीजन आने वाला है इसमें जो जूस मशीन्स हैं खासकर के जैसे गर्ने का जूस यह बेसिकली मैं आज आपको इस वीडियो के माधियम से किसान भाईयों को अपने दोस्तों को दिखाना चाहता हूं शुगर के जूसर या शुगर के एक्सप्रेक्टर मशीन इनको कहा जाता है नौर्मली जो हमने देखा है जो गन्य का सीजन आता है जब जूस का तो जो पहले उनकी ट्रेडिशनल मशीन ज लगे होते हैं जैसे अवाज भी बहुत आती थी धूआ वगयरा होता था यह जो आप देख सकते हैं बहुत ही कंपेक्ट मशीन से हैं यह बेसिकली 100% स्टेनलेस स्टील इनकी बॉड़ी है इलेक्रिक मोटर इन में लगी हुई है इन बिल्क मोटर के साथ है और सिंगल प्रे इन दोनों में क्या डिफ्रेंस से वह थोड़ा सा बताइए जैसे कि आप देख सकते हैं आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से हमारे जो दो मॉडल्स है शुगर के इन एक्सपेक्टर मशीन के वह दिखाने जाना हूं सबसे पहले यह जो मॉडल आप देखने हैं यह हम कि हमें कहते थे कि एड़ेस्मेंट के इलाबा हमें कुई इससे हेवी मॉडल दिखा यह जिससे पॉड़क्शन भी इसकी ज्यादा हो तो वह हमने अभी 2HP सिंगल फेस कॉपर वाइंडिंग मोटर में यह हमने गेर ड्राइव मॉडल डाला है इसमें जैसा भी करना है एक ही की पॉड़क्शन आती है 125 से लेके 150 कि 150 लेटर जूस एक घंटेगी और अगर हम बात करें है गेर ड्राइव मॉडल में इसकी जो पॉड़क्शन आती है 200 से लेके 200 के लोगी एक घंटेगी जी सर उसके बाद इनकी जो बोडी है किस मटेरिल से बनी हुए वह आप थोड़ा अगे की तरफसे आप आकए देखेंगे यहां से इनका इनलेठ है अपने को हाथ जान नहीं आपने अप गन्ने का अंदर फीच लेना है और मैं आपको बताना चाहूं का यह एक ही बार में गन्हें का हंड़ूट परसंट जूस निकालेगी यहांने की में फीचर इसमें इस इसके बाद सरे सरे ऑपरेट की स्थरी के से करते हैं वह आप सारी इसके डिटल बताईगे इसको अपरेट करना बहुत ही असान है जैसे कि मैंने आपको बताया इसमें एलेक्रिक मोटर लगी है आप इसको सिंगल फेस या स्ट्री फेस क्नेक्शन पर चला सकते हैं आपने वह प्लग लगाना है यहां से इसका रेगलेटर है रेगलेटर आउन करके आगे से गन्हा डालना है यहां से इसका जूस आएगा और पीछे देसका वेस्के यह किबार में बहार आ जाएगा उसके बाद सर जैसे कोई फार्मर इने परचाइस करना चाहिए उनकी प्राइस क इसकी कीमत है पचास हजार प्या सर उसके बाद जैसे कि हम देखते हैं जो ट्रेडिशनल में होती है उन्हें एक जगे से दूसरी जगे लेजाना काफी साथा मुश्किल होता है तो इनका जो वेट है वो कितना रहता है वह तो आप समते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं किलाए करें का काम करते हैं शादी भी हमेंस का आप आसकता है जो लोग तोड़ बनाते हैं गर्ने की जैकली लिए वहां पर इसका यूज हो सकता है उसके बात सर जिसे कोई फार में ने पर्टर ने करता है तो कमपणी इसके ओपर गारंटी वारंटी का क्या सिस्टम देती ह वह आप थोड़ा सब्देगी सच्षिबर एगर एक ना जाता है अपने कस्टमर को क्वाल्टी पॉड़क्ट देने के लिए हम जो भी पॉड़क्ट के सानभाईयों के लिए लाते हैं उस पे हम उनको बारा महीने यानि की एक साल की वरेंटी हम उनको साथ में देते हैं मैं आपको दुबाला कीमत बताता हूँ जो महला चेंड मॉडल है जिसकी कीमत 35,000 है और यह गेर ड्राइब मॉडल है जिसकी कीमत 50,000 है आपने इन दोनों में से जो भी मॉडल लेना है अगर आपने चेंड मॉडल लेना है इसके लिए आपको 5000 कंपनी के किलन्ट अकाउन में डालना है और गेर ड्राइब मॉडल के लिए आपको दस हदार कंपनी के कलंट अकॉन में डालना है और अपना अड्रेस देना है बाकी पेमिन जब आपके दियेगे अड्रेस पे जब हम मशीन यहां से डिस्पैच करेंगे जब लास्ट डेस्टिनेशन पे मशीन पहुंच जा फार्मर सोचा कि हमें यह मशीन परचेश करनी है फिर फार्मर के दिमाग में एक सवाल आता है कि क्या हम जो एडवांस पेमेंट दे रहे हैं क्या वो सई जगह जा रहा है या फिर हमें मशीन मिलेगी या नहीं मिलेगी तो किसानों की सेफटी के लिए आपने क्या सिस्टम कि निकाला वो आप थोड़ा साब रहिए सब्सक्राइब कर जो यह कोश्चन आपने पूचा बहुत अच्छा कोश्चन पूचा इसके लिए मैं आपको अपनी कंपनी का आउट व्यू दिखा रहा हूं आप उसका देखिए इसमें मैं आप से एक ही बात कहूंगा कि जब भी अपने ओडर करना है आप मेरे नंबर पे या मेरे छोटे भाई सब पादूल जी के नंबर पे डिलेक्ट कॉल कीजिए उनफॉचनेटली कहीं बारागारम आपका कॉल पिक ना कर पाएं तो मैं आप से गुजारिश करूंगा जो भी हमारा एक्जिक्यूटिव आपको कॉल क करता है आप उसको कहिए कि मेरी राहुल जी से या पादूल जी से वीडियो कॉल कर आए वीडियो कॉल नहीं होते तो हमारा कंपनी का ओवर व्यू आप देखने के बाद ही एडवांस डाली और अपना और प्लेस की तो सर आप काफी यूनिक प्रोड़क्ट लेक्ट तो किसान भाई उम्मीद है कि आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया होगा और प्रोड़क्ट के बारे में अच्छे इंप्रमेशन मिली होगी बिलेंगे इसी प्रकार के एक और इंट्रेस्टिंग जानकरी के साथ अगले वीडियो में तब तक लिए दन्यवाद